अब यह आप देख रहे हों कि यह जो लैप्टोफ है रिपेर हो चुका है प्रोपर और इसकी जो कंडिशन देखोगे एक दम पहले जैसे यह आई थी वैसे हो गई है अब देखोगे तो पीछे की साइड में आपको यहां पर यह मॉडल जो है वो दिखा हुआ मिल जाएगा आपका अलाकि यह लैप्टोफ स्टील बोडी में है और ग्रेकलर में आपको देख रहे हो लेकिन इसकी जो मैं आपको दिखाना चाहरा हूं वह देखोगी कि इसका जो जो है टॉप पैनल का जिसमें हिंचेज होते हैं यह जो तो यह लेक्टॉप डीटे डेमेज लेकिन अगर जो आप उन करके देखोगे तो नज़र आएगा कि अभी यह प्रोपर रहा है चल रहा है सुकर के बात यह है कि इसका जो इसक्रीन है वो डेमेज नहीं हुआ लेकिन इसकी बॉड़ी डेमेज हो गए तो इसके के लिए जो लेप्टोप रिपेरिंग के लिए हमारे पास आया और आज हम आपको दिखाएंगे कि ऐसे केसे में कैसे लेप्टोप रिपेर करत है तो आज आगे चलके हम देखते हैं कि इसको रिपेर कैसे किया जाता है फिलाल तो बिना रिपेरिंग के अगर जो हम इसको मेरे ख्याल से एकाथ दिन भी यूज करते हैं तो हो सकता है कि इसका इसका स्क्रेइन भी डाइमेज हो जाए क्योंकि इसका पूरी पूरा जो हिं आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें क्योंकि इस तरह के कंटेंट हम आपके लिए बनाते रहते हैं और अगर आपके लैटोब में भी इस तरह की समस्या आ रही है तो आप हमें अपने लैटोब की वीडियो बना कर इंस्टाग्राम पर भेजें हम आपको जितना संभव हो सकेगा उसका सोलुसन बताएंगे और आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं हम आपको उसका रिप्लाई करेंगे जिससे की आपकी समस्या का समधान हो सके यह आप देख रहो बैक साइड का जो कबर था उसको खोलने के बाद आपको दिखरा होगा यह बैटरी है यह इसकी हार्डिक्स है और यह इसका हीट सिंक नजर आ रहा है हाई इंड का लैप्टोप है यह लेकिन यह फिजकल डैमेज के कारण आपको वैसा नजर आ रहा था फिलाल तो हम इसकी बैटरी रिमूव करेंगे और आगे की पार्ट्स उसको खोलेंगे जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि हमारे टेकनीचन इस लैप्टोप की बोडी को रिपेर करेंगे सबसे पहले हम इसके सारे कनेक्शन एंड बैटरी को डिसकनेक्ट करेंगे और उसके बाद लैप्टोप के हिंज को रिपेर करेंगे सूरज कम्प्यूटर्स लैप्टोप के हिंज रिपेर करने में नमबर वन है और किसी भी लैप्टोप के टूटे हुए हिंज और बोडी को बहुत ही परफेक्शन के साथ फिक्स कर देते हैं लैप्टोप के हिंज और बोडी को कोई भी रिपेर कर सकता है प्रन्तु अधर सर्वी सेंटर और हमारे काम करने में धरती आस्मान का अंतर है हमारे काम की क्वालिटी आख को सबसे अच्छी मिलेगी हमें लैप्टोप के टूटे हुए हिंज और बोडी को रिपेर करने में नमबर वन की पोजिशन मिली हुई है और हमारे पास में अधर स्टेट से भी लैपटोप लोग कोरियर के थूरू भेजते हैं और हमारी टीम डेली 10-12 लैपटोप तूटे हुए हिंज और बोड़ी को रिपेर करते हैं कि बोड़ी और हिंज टूटे हुए हैं तो आप उसे लोकल सर्विस सेंटर में दिखाने की बजाए हमें कोरियर के थूरू भेज सकते हैं हम आपके लैपटोप को बिल्कुल फिक्स कर देंगे और उसके बाद ऐसा फिल होगा कि आपका लैपटोप बिल्कुल पहले की तरह ही काम कर रहा है अगर आप हमारी वीडियो में यहां तक पहुँच गए हैं तो हमारी रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लाइक करें यह बहुत ही जरूरी है क्योंकि इसमें हमने step by step दिखाया है कि लैपटोप के हींज को कैसे fix किया जाता है इससे आपको लैपटोप प्रिपेर करने का confidence बढ़ेगा और आप और आप easily ऐसे issues को fix कर सकते हैं अगर आपके लैपटोप में भी कुछ problem आ रही है और वो local service center में fix नहीं हो पा रहा है तो आप हमें अभी नीचे दिये के number पर whatsapp करें हमारी team आप से connect करेगी और आपकी समस्या को fix करने में आपकी help करेगी ये वीडियो आपके लिए बहुत ही अच्छी learning exercise है कि कैसे टूटे हुए laptop की body को fix किया जाता है हमारी team laptop के motherboard repair करने में भी expert है और अगर आपके laptop के motherboard में कुछ issue है या आपका laptop on नहीं हो रहा है और आप इस तरह की problem phase कर रहे हैं तो भी आप हमसे contact कर सकते हैं सूरज computer ship level पर laptop prepare करने में भी expert है और अगर आपके laptop में इस तरह की कोई भी समस्या आ रही है तो please हमें whatsapp करें हम आपकी समस्या को fix करेंगे कर्ण।ट में करें अभी आप देख रहे हों कि यह जो लैप्टोफ है रिपेर हो चुका है प्रोपर और इसकी जो कंडिशन देखो के एकदम पहले जैसे यह आई थी वैसे ही हो गई और चल भी बहुत बढ़िया रहा है तो अगर जो आपके पास में कोई ऐसा लैप्टोफ है जिसमें कोई प्रोब्लम आ रही है और हिंचे से रिलेटेड खासके प्रोब्लम है तो आप सूरीज केम्प्रेटर में कॉंटेक कर सकते हैं और अपनी टूटे लैप्टोफ या डैम